Welcome to Learn4Exam. My name is Gurpreet Singh. In this video, we'll talk about UCLA Anderson School of Management, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के अंडर आता है। एंड यहाँ पर MBA, PGPX और भी बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ MBA के बारे में जानेंगे, सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर आती हैं टॉप की कंपनी जैसे कि आपका BCG, Google, Goldman Sachs and many more. ROI के टर्म्स में बहुत ही अच्छा कॉलेज है, बूस्ट करता है आपकी सैलरी को, career को। ये 22 मंथ का प्रोग्राम रहता है ऑलमोस्ट। यहाँ पे इनका एलुमनाई नेटवर्क बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी है। ये आरओआई को बहुत बूस्ट करते हैं कि हमारे यहाँ पे आरओआई बहुत अच्छी है। 85% का हाइक आ जाता है, एवरेज इंक्रीज आ जाता है in salary pre MBA versus post MBA में। एंड 86% बच्चे अपना जो स्विच है career इंडस्ट्री का वो कर लेते हैं। उसके बाद इनका MBA करिकुलम है कि फर्स्ट ईयर में क्या पढ़ाएंगे, सेकंड ईयर में वो क्या पढ़ाएंगे। If you want to read it just pause the video and just go through it. अब बात करते हैं कि इनका बैच कैसा होता है, कितने बैच में बच्चे होते हैं, उनका क्या डेटा रहता है। 330 is the target class size, 29 is the average size, age range रहती है 23 से लेके 45 तक की, बट सबसे ज़्यादा बच्चे रहते हैं आपके 29 एज के। उसके बाद 6 years work experience is the average, कि सभी के पास इतने साल का एक्सपीरियंस ऑलमोस्ट होता ही है। 47% बच्चे इंटरनेशनल होते हैं, उसमें से 35% आपकी वुमेन रहती हैं 100 में से। ऑलराइट, एंड एकेडमिक्स से देखोगे तो काफ़ी अच्छा स्कोर रहता है उनका मार्कशीट्स के अंदर, लाइक उनकी ग्रेजुएशन के अंदर, ठीक है। Now test में कितना स्कोर चाहिए, that is the most important thing thing what is the needed score for the GMAT. For Indians I will say it's 730 plus. Rest यहाँ पे ओवरऑल एवरेज इन्होंने सेवन सात सौ ग्यारह दिखाई हुई है, और जीआरई और वर्बल uh, के अंदर, क्वांट के अंदर 162 प्लस इन्होंने दिखाया हुआ है दोनों के लिए, ठीक है। तो अगर आप इंडियन हैं तो डेफिनेटली आपको 730 प्लस टारगेट करना चाहिए फॉर सच कॉलेज। Now क्या क्या रिक्वायरमेंट्स रहेंगी अप्लाई करने के लिए, पहले तो देखो डेडलाइन क्या है। फर्स्ट राउंड की है अक्टूबर 5, उसके बाद सेकेंड राउंड की है फोर्थ जनवरी, एंड फिर थर्ड राउंड अप्रैल ट्वेल्थ। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इन्हीं दोनों में राउंड से अप्लाई करें, इसके बाद करेंगे तो रिजेक्शन आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। अब रिक्वायरमेंट्स को डिटेल में देखें तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना होगा, ठीक है, जो दो सौ डॉलर का आसपास होता है। उसके बाद 4 साल की डिग्री या उसके इक्विवेलेंट की डिग्री जो आपकी कंट्री में जैसे हमारे यहाँ पे होती है, ठीक है, वो डिग्री आपके पास होनी चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए मेजरली आपके पास, ठीक है, वो 3 साल वाली हो तभी चल जाएगी। जीमैट जीआरई का स्कोर आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपके पास वर्क एक्स होना चाहिए, ताकि वो चाहते हैं कि आपके पास फुल टाइम वर्क एक्स हो, ऐसा आप इंटर्नशिप्स को यहाँ पे इंक्लूड नहीं कर सकते हैं। And after that letter of recommendations आपको चाहिए होंगे, साथ में एसेस के आपको आंसर्स देने होंगे। In that you have interview rounds, वो आपको क्लियर करना होगा। साथ में आपको टॉफल या आइल्स का score, which is your English language proficiency test, English आपको आनी चाहिए, उसके लिए आपको ये देना पड़ेगा। Then fees की अगर हम बात करें तो Fees है आपकी समवेयर अराउंड एक लाख सत्रह हज़ार डॉलर्स के आसपास, which is रफली, आप इसको 2 साल की करोगे क्योंकि 1 साल की दी होती है इन्होंने ज़्यादातर, तो 2 साल की करोगे तो आपको पड़ेगी 1.5 करोड़ के आसपास की Fees. तो काफ़ी हाई Fees रहती है इन कॉलेजेस की, बट ये साथ में आपको फाइनेंशियल एड भी प्रोवाइड करते हैं, विच इज़ योर, ये फेलोशिप कहते हैं यूके वाले उसको, स्कॉलरशिप कह देते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज चलते रहते हैं। तो यहाँ पर 80% बच्चों को मिल ही जाता है, ठीक है, किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई स्कॉलरशिप या फेलोशिप वो दे देते हैं, ठीक है। तो आपको इसके अंदर दिक्कत नहीं आएगी, Fees थोड़ी कम हो ही जाती है, मतलब जितनी वो एक साल की बोलते हैं उतनी ही देनी पड़ती है, विच इज़ रफली 90 लैक्स के आसपास। नाउ career वाइज देखेंगे तो सभी को बहुत बूस्ट मिलता है और इनकी जो फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट कंपनसेशन मतलब कितने रुपए मिलते हैं जो बच्चों को मिलते हैं, ऑन अ बेस सैलरी की बात कर रहा हूँ, एक लाख पैंतीस हज़ार dollar per year, which is रफली मोर देन करोड़। तो आर ओ आई के टर्म्स में सच में बहुत ही अच्छा कॉलेज है। अगर आपने इसमें एडमिशन लिया देन डेफिनेटली आप 1 करोड़ से ऊपर ही कमा रहे होगे आने वाले टाइम में। अब full time employment by industry अगर आप देखोगे तो 33% बच्चे टेक्नोलॉजी में जाते हैं, 19% फाइनेंस में, कंसल्टिंग में 16% एंड इन द रेस्ट बाकी सब जाते हैं। अब बात करते हैं कौन सी कौन सी कंपनीज आती हैं और ज़्यादा। एप्पल हो गया, ए एन टी टी हो गया, एंड सिटी हो गया, सिस्को हो गया, क्रेडिट स्विस हो गया, डवीटा हो गया, डिलॉइट, गूगल, फेसबुक, ऐसे सारी बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पे आती हैं हायरिंग करने के लिए। We have a GMAT course which is starting very soon, so if you want to enroll in this course, just check out the link in, in the given description. Plus you can visit our website learn4exam.com, and if you are confused कि आपको MBA करना चाहिए, MIM करना चाहिए और कौन सी कंट्री से करना चाहिए, then this is the course for you. नीचे इसका भी लिंक दिया हुआ है। Hit the like button, like this video, share this video with all your friends and comment down below if you have any query. Thank you much. Have a lovely, awesome day ahead.